आयोध्या लोगों की आस्था का केंद्र 22 जनवरी को राममंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के बाद लाखों की संख्या में लोग यहां दर्शन को पहुँच रहे हैं राममंदिर ट्रस्ट के मुताबिक हर रोज औसतल दो लाख लोग रामलिला के दर्शन कर रही हैं दस मार्श तक इमकी कुल संख्या एक करोर थी। इसे के साथ अयोध्या दुनिया की धार्मिक राजधानी बन चुका है। इतनी बड़ी संख्या में कहीं और श्रधालू नहीं पहुँचते। आपको एक एक करके बताते हैं कहां किस इबादत गाह में कितने लोग आते हैं। वो भी साल भर में। वेटिकन सिटी इसाईयों के लिए वेटिकन सिटी सबसे पवित्र है। पूरे साल में करीब 90 लाख लोग यहां आते हैं। मक्का दोहजार तेईस में 26 जून से 1 जुलाई तक 40 लाख लोग हच करने पहुँचे। दोहजार तेईस के रमजान में तरीब 30 लाख लोग उम्रा करने मक्का पहुँचे थे। अयोध्या भूमी पूजल से पहले हर रोज तकरीबन 5000 लोग दर्शन के लिए आते थे। लेकिन 22 जनवरी जब से रामलेला की प्रान प्रतुष्ठा की गई तब से 10 मार्च तक कुल 1 करोण लोगों ने यहां पर दर्शन किये हैं। और हर रोज रामलेला के दर्शन को आने वाले लोगों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है।